देखो प्रतिशत का बयालीस नंबर क्वेश्चन देखो क्या कहता है कि एक सेल्समैन को कुल बिक्री पर साढ़े पाँच प्रतिशत कमीशन मिलता है और दस हज़ार से ऊपर की बिक्री पर एक बटे दो प्रतिशत बोनस भी मिलता है। अगर सेल्समैन की कुल आमदनी कितनी उन्नीस सौ नब्बे, एक हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये हो तो कुल बिक्री ज्ञात कीजिए। देखो कंडीशन क्या है, पहली दस हज़ार बिक्री है और फिर क्या है दस हज़ार से ऊपर की बिक्री है। अब क्या कहता है कि एक सेल्स कुल एक सेल्समैन को कुल बिक्री पर साढ़े पाँच प्रतिशत का कमीशन मिलता है, यहाँ भी साढ़े पाँच का कमीशन मिलता है, ठीक है, और यहाँ भी साढ़े पाँच प्रतिशत का कमीशन मिलता है, और दस हज़ार से ऊपर की बिक्री पर एक प्रतिशत आधे प्रतिशत बोनस भी मिलता है। ऐसा करने पर को सेल्समैन की आमदनी कितनी होती है, उन्नीस सौ नब्बे रुपये होती है। मैं क्या करता हूँ कि अपनी ओर से सेल्समैन का आधा प्रतिशत कमीशन और बढ़ा देता हूँ, ठीक है। अब दस हज़ार का आधा प्रतिशत निकाल दो, ठीक है ना, दस हज़ार है का आधा परसेंट, प्रतिशत हटाएंगे तो बटे में सौ करेंगे, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कट गया, दो से कट गया पचास, तो कितना आ गया पचास। आप ऐसा भी सोच सकते थे कि दस हज़ार का एक परसेंट होगा सौ और दस हज़ार का आधा परसेंट कितना होगा पचास। अब देखो टोटल बिक्री पर टोटल कितना मिल गया, उसको छः परसेंट मिल गया। अब प्यार कि दस हज़ार से ऊपर तो उसे छः मिलता था और दस हज़ार से पहले उसे साढ़े पाँच मिलता था, हमने अपनी मर्जी से आधा परसेंट एक्स्ट्रा ले लिया। अब क्या कि सेल्समैन की जेब में पचास रुपये ज़्यादा जाएंगे, तो पचास जोड़ दो, जीरो नौ पाँच चौदह, ठीक है ना, नौ पाँच चौदह और नौ और दो ग्यारह दो, यानी इक्कीस सौ चालीस। अब कुल बिक्री ये क्या है, ये कुल बिक्री का छः परसेंट, कुल बिक्री का छः परसेंट बराबर कितना इक्कीस सौ चालीस। भाई सेल्समैन को कितना मिला है, सेल्समैन को कुल बिक्री पर छः परसेंट मिला है। अब कुल बिक्री का छः परसेंट सेल्समैन को रियली मिल कितना रहा है, इक्कीस सौ चालीस रुपये मिल रहा है। अब छः से देखो, छः से छः तिया अठारह, ठीक है, छः तिया अठारह, ये गलत है, ये नौ पाँच चौदह दस चालीस है, छः तिया अठारह बच गया कितना दो और चौबीस, छः चौक चौबीस, छः चौक चौबीस जीरो, तो कुल बिक्री कितनी हो गई, कुल बिक्री हो गई इसकी चौंतीस ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। जब उन्नीस सौ नब्बे में जोड़ेंगे पचास तो कितना आएगा आपका दो हज़ार चालीस आएगा, ठीक है। तो यानी ए ऑप्शन क्या आपका बिल्कुल सही उत्तर है।